जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका self study classes with Sumit Jain YouTube channel में। तो साथियों, स्टार्ट हो चुका है आज का ये सेशन। सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक कर देंगे और दोस्तों जल्दी से सभी लोग अपने मित्रों को एक बार शेयर कर दें, ठीक है। और जिन भी साथियों ने दोस्तों अभी तक self study classes app download नहीं किया है वो सेल्फ study क्लासेस ऐप को जल्दी से डाउनलोड कर लें। और दोस्तों यहाँ पर आपके लिए टीजीटी पीजीटी का मॉडल पेपर लॉन्च किया गया है, जिसको आप मात्र पाँच सौ रुपये में इसमें एडमिशन ले सकते हो, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पर आपके लिए टीजीटी पीजीटी हिंदी के लिए, panjabmastercadre हिंदी के लिए दोस्तों कोर्स लॉन्च किया गया है। जिन भी साथियों को एडमिशन लेना है एडमिशन ले सकते हैं दोस्तों और अपनी पढ़ाई को क्रमबद्ध रख सकते हैं, ठीक है। स्टार्ट करेंगे आगे का सेशन दोस्तों आज का। जल्दी से सेल्फ study क्लासेस ऐप जरूर डाउनलोड कर लें। आज का अपना पहला प्रश्न बात करेंगे, प्रकाश और परछाई किस एकांकीकार की रचना है? किस एकांकीकार की रचना? प्रकाश और परछाई, बताइए। ये चार विकल्प हैं प्रकाश और परछाई के रचनाकार आपको बताना है, इस एकांकी का नाम आपको बताना है। तो धर्मवीर भारती, विष्णु प्रभाकर, बेचन शर्मा उग्र या फिर हरिकृष्ण प्रेमी। प्रकाश और परछाई, प्रकाश और परछाई, आपने कभी सोचा है परछाई क्यों बनती है? बोले सर प्रकाश क्यों आता है? ये तो सब किसकी कृपा है? बोले सर विष्णु की कृपा है। प्रकाश और परछाई ये विष्णु की कृपा। तो दोस्तों ये जो एकांकी है प्रकाश और परछाई, इसके रचनाकार विष्णु प्रभाकर हैं, यानी कि आपका उत्तर बिल्कुल सही है। बी नंबर आपने बताया जो, वो बिल्कुल राइट आंसर है, ठीक है। जिन्होंने भी बी बताया उनका नंबर बिल्कुल सही आंसर है। अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन आपको बताना है, यहाँ पर पहले हम इसके बारे में देखेंगे दोस्तों कि विष्णु प्रभाकर द्वारा रचित एकांकी प्रकाश और परछाई, ये रेखाएं, ये दायरे, इंसान, क्या वह दोषी था, दस दस बजे रात, ऊंचा पर्वत गहरा सागर, है ना। धर्मवीर भारती द्वारा रचित एकांकी नदी प्यासी थी, नीली झील, सृष्टि का आखिरी आदमी, बेचन शर्मा उग्र द्वारा रचित एकांकी चार बेचारे, अफजल बद, है ना, भाई मियाँ, अफजल बद भाई मियाँ, हरिकृष्ण प्रेमी द्वारा रचित जो एकांकी है मातृ मंदिर, ठीक है, राष्ट्र मंदिर, न्याय मंदिर और वाणी मंदिर, ये हरिकृष्ण प्रेमी द्वारा रचित एकांकी हैं। बाकी अगला क्वेश्चन आपको चयन करना है, कबूतर खाना किस एकांकीकार की रचना है? कबूतर खाना आपको चयन करना है दोस्तों, किस एकांकीकार की रचना मानी जाती है? कबूतर खाना के रचनाकार कौन है, ये आपको चयन करना है। तो बताइए कबूतर खाना किस एकांकीकार की रचना है? चयन करना है सभी लोगों को। सोनू जी, रेखा जी, बताइए।
कबूतर खाना ये एकांकी किसकी है? बोले सर कबूतर खाना की अगर बात करोगे तो ये कबूतर खाना जो एकांकी है ये एकांकी किसकी है? जगदीश चंद्र माथुर की। जगदीश चंद्र माथुर यानी कि आपका उत्तर हो जाएगा विकल्प नंबर डी, ये कबूतर खाना के रचनाकार जगदीश चंद्र माथुर हैं। ठीक है, डी नंबर आपका बिल्कुल सही है। यहां पर देखो जगदीश चंद्र माथुर कबूतर खाना, भोर का तारा, रीढ़ की हड्डी, मकड़ी का जाला, ये जगदीश चंद्र माथुर के क्या माने जाते हैं? एकांकी माने जाते हैं। ठीक है, मोहन राकेश के एकांकी देखो, अंडे के छिलके, है ना, प्यालियां टूटती हैं, सिपाही की माँ, छतरियां और कर्फ्यू, ये मोहन राकेश की है दोस्तों। भुवनेश्वर की बात करें तो तांबे के कीड़े, आजादी की नींद, प्रतिभा का विवाह और स्ट्राइक, ये भुवनेश्वर जी की एकांकी है। तांबे के कीड़े, विनेत्र विनोद रस्तोगी बहू की विदा, है ना, और यहाँ पर देखो काले कौए गोरे हंस, ये दोस्तों विनोद रस्तोगी जी के ये माने जाते हैं। इनको अपन को याद रखना। आपसे सो छोटा सा क्वेश्चन पूछा गया था, कबूतर खाना एकांकी के रचनाकार कौन है, तब आपका उत्तर था जगदीश चंद्र गुप्त, है ना। फिर आपसे अगर कभी पूछा जाएगा रीढ़ की हड्डी एकांकी किसकी है, तो आप बताओगे जगदीश चंद्र गुप्त। अंडे के छिलके एकांकी किसकी है? मोहन राकेश। ठीक है, तांबे के कीड़े एकांकी के रचनाकार कौन है? तो भुवनेश्वर कुमार। ठीक है, इनको याद रख लेना है। अब दोस्तों आपको बताना है अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है आपका कि नाटक का अभिनय रंगमंच के जिस अगले स्थान पर होता है उसका नाम क्या है? नाटक का अभिनय रंगमंच के जिस अगले स्थान पर होता है उसका नाम क्या है? रंगपीठ, रंग शीर्ष, भुवनेश्वर या जगदीश चंद्र माथुर? लोह। ये अलग से कुछ अलग क्वेश्चन दे दिए गए इसको, है ना, बताना है आपको। नाटक का अभिनय रंगमंच के जिस अगले स्थान पर होता है उसका नाम क्या है, है ना। तो अगले स्थान पर होता है जो उसका नाम आपको चयन करना है, तब आपका बिल्कुल सही आंसर। दो सेकंड है दोस्तों। नाटक के अभिनय कि आपने देखे होंगे रंगपीठ, रंग शीर्ष, नेपथ्य, इस प्रकार से देखे होंगे, तो आपका यहां पर बिल्कुल सही है रंग शीर्ष, है ना। नाटक का अभिनय रंगमंच के जिस अगले स्थान पर होता है उसका नाम क्या है, तो उसे कहते रंग शीर्ष, यानी कि आपका बी नंबर रंग शीर्ष बिल्कुल सही चला जाता है। ठीक है, बी नंबर रंग शीर्ष जिसने बताया है उनका आंसर बिल्कुल सही है। नाटक का अभिनय रंगमंच के जिस अगले स्थान पर होता है उसका नाम है रंग शीर्ष। नेपथ्य पर्दे के पीछे वाले भाग को कहते हैं। ये भी कई बार क्वेश्चन आया है कि पर्दे के पीछे वाले भाग को क्या कहते हैं, तो उसे कहते हैं नेपथ्य, है ना। अगला क्वेश्चन आपको बताना है, मूलतः रंगमंचीय प्रयोगों को दृष्टि में रखकर लिखा गया इसमें सर्वश्रेष्ठ हिंदी नाटक कौन सा है? सर्वश्रेष्ठ हिंदी नाटक नहोस, सिंदूर की होली, लहरों की राजहंस या फिर रक्षाबंधन।
बताइए, मूलतः रंगमंचीय प्रयोगों को दृष्टि में रखकर लिखा गया इसमें सर्वश्रेष्ठ हिंदी नाटक कौन सा है? प्रश्न क्रमांक 75 और रंगमंचीय प्रयोगों को दृष्टि में रखकर लिखा गया सर्वश्रेष्ठ हिंदी जो नाटक है वो नाटक आपको चयन करना है रंगमंचीय प्रयोगों को, है ना। और दोस्तों आपको पता है ये वो नाटक है लहरों के राजहंस। लहरों के राजहंस ये किसका नाटक है? बोले सर ये किसका नाटक है? ये नाटक है मोहन राकेश का, है ना। मोहन राकेश का नाटक है लहरों के राजहंस। और ये दोस्तों रंगमंचीय प्रयोगों की दृष्टि से रखकर, दृष्टि को रखकर सर्वश्रेष्ठ हिंदी नाटक माना जाता है, ठीक है, इसको याद रख लेना। अब थोड़ा सा यहां पर आते हैं, इसको देखते हैं। मूलतः रंगमंचीय प्रयोगों को दृष्टि में रखकर लिखा गया सर्वश्रेष्ठ हिंदी नाटक लहरों के राजहंस है, इसको अपन को याद रखना। फिर अगला क्वेश्चन, हिंदी का पहला प्रतीक धर्मी नाटक कौन सा है? हिंदी का पहला प्रतीक धर्मी नाटक कौन सा है? कमेंट में जल्दी से लिखेंगे, वीडियो को लाइक जरूर कर देंगे, ठीक है, जल्दी बताइए हिंदी का पहला प्रतीक धर्मी जो नाटक है वो नाटक कौन सा है? जिन भी साथियों ने अभी तक दोस्तों सेल्फ study क्लासेस का ऐप डाउनलोड नहीं किया वो सेल्फ study क्लासेस का ऐप जरूर डाउनलोड करें। और जिन भी साथियों को कोर्स को क्रमबद्ध पढ़ना है, trick से पढ़ना है, वो कोर्स में एडमिशन ले सकते हैं मात्र बारह सौ रुपए में, है ना। संपर्क कर सकते हैं, नीचे नंबर चल रहा है। हिंदी का पहला प्रतीक धर्मी नाटक कौन सा है? तो वो नाटक है कामना नाटक। अब कामना नाटक के रचनाकार कौन है तो आपको पता होगा। बोले सर कामना नाटक ये जयशंकर प्रसाद जी का नाटक है, जयशंकर प्रसाद जी का नाटक है। और दोस्तों ये कामना नाटक के आधार पर इन्होंने कामायनी महाकाव्य भी लिखा था। किसने? जयशंकर प्रसाद ने, ठीक है। तो हिंदी का पहला प्रतीक धर्मी नाटक कौन सा है? कामना। कामना के रचनाकार कौन है? तो जयशंकर प्रसाद हैं, है ना। यह संस्कृत के प्रबोध चंद्रोदय की भांति अन्योपदेशक, अन्योपदेशक मतलब होता है प्रतीकात्मक, है ना, तो प्रतीकात्मक नाटक है। इसमें भावनाओं को नाटकीय पात्रों का रूप दिया गया। जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित अन्य नाटक हैं। सज्जन इनका प्रथम नाटक है, कल्याणी परिणय, है ना, करुणालय, प्रायश्चित, राष्ट्रीय इनका प्रथम ऐतिहासिक नाटक है। विशाख, अजातशत्रु, जन्मेजय का नागयज्ञ, स्कंद गुप्त, चंद्रगुप्त, ध्रुव स्वामिनी, ये इनकी रचनाएं मानी जाती हैं। फिर अगला क्वेश्चन आपको चयन करना है, चंद्रावली नाटिका के रचनाकार कौन है? चंद्रावली नाटिका के रचनाकार कौन है? जयशंकर प्रसाद हैं, या फिर दोस्तों धर्मवीर भारती, या फिर भारतेंदु हरिश्चंद्र, या हरिकृष्ण प्रेमी। बिल्कुल ये डेली क्लास होती है, है ना। और जिन भी साथियों को दोस्तों कोर्स में एडमिशन लेना है, टीजीटी, पीजीटी, panjabmastercadre, है ना, यूकेएलटी या फिर दोस्तों hptet आदि एग्जाम, जूनियर टेट एग्जाम के लिए, तो वो आज ही ऐप को डाउनलोड कर लें, सेल्फ study क्लासेस ऐप को डाउनलोड कर लें और एडमिशन ले लें hindisahitya में। मात्र बारह सौ रुपये में आपको पांच हजार दस हजार फीस नहीं भरनी, इसमें मात्र बारह सौ रुपये में एडमिशन ले सकते हैं। और दोस्तों चंद्रावली नाटिका के रचयिता कौन है? ये आपका उत्तर हो जाएगा भारतेंदु हरिश्चंद्र, यानी कि उत्तर सी नंबर बिल्कुल सही है, भारतेंदु हरिश्चंद्र चंद्रावली नाटिका के रचयिता भारतेंदु हरिश्चंद्र हैं। और सी राइट है, चंद्रावली नाटिका के रचयिता हैं हरिश्चंद्र जी। भाई भारतेंदु हरिश्चंद्र का मौलिक नाटक है, है ना। यह नाटक में वैष्णव भक्ति एवं प्रेम तत्व का चित्रण भी दोस्तों किया गया है। और भारतेंदु हरिश्चंद्र द्वारा रचित मौलिक नाटक वैद्य की हिंसा हिंसा ना भवती, विशस्य विस्मोदम, प्रेम जोगनी, भारत दुर्दशा, नील देवी, अंधेर नगरी और सती प्रतीप सती प्रताप, ये इनके दोस्तों कुछ मौलिक नाटक हैं। यहां से क्वेश्चन कैसा बनता है, निम्न में से बताइए कौन सा भारतेंदु जी का मौलिक नाटक है या फिर नहीं है। तो प्रसाद के नाटकों के प्रथम श्रेष्ठ प्रथम श्रेष्ठ समीक्षक बताना है। प्रसाद के नाटकों के प्रथम श्रेष्ठ समीक्षक कौन है? 178 में प्रथम श्रेष्ठ समीक्षक प्रसाद यानी कि जयशंकर प्रसाद के नाटक अपन पढ़ते हैं दोस्तों, सज्जन, राजश्री, कामना, विशाख, है ना, ध्रुव स्वामिनी, स्कंदगुप्त, चंद्रगुप्त, ये जो नाटक अपन पढ़ते हैं, प्रायश्चित, ठीक है, ये जयशंकर प्रसाद के सारे नाटक आपको पता होनी चाहिए। और प्रसाद के नाटकों का प्रथम प्रथम जो श्रेष्ठ समीक्षक माने जाते हैं वो समीक्षक माने जाते हैं दोस्तों कौन? नंद दुलारे वाजपेयी। नंद दुलारे वाजपेयी प्रसाद के नाटकों के प्रथम श्रेष्ठ समीक्षक माने जाते हैं। और नंद दुलारे वाजपेयी के बारे में आपको पता है, ये वही नंद दुलारे वाजपेयी हैं दोस्तों जिन्होंने प्रयोगवाद प्रयोगवाद शब्द का प्रयोग किया था, जिन्होंने दोस्तों पंत को पंत को क्या माना था, पंत को छायावाद का प्रवर्तक माना था। ये वही नंद दुलारे वाजपेयी हैं जो सौष्ठववादी दोस्तों आलोचक के रूप में जाने जाते हैं, जो स्वच्छंदतावादी आलोचक के रूप में जाने जाते हैं। प्रसाद के नाटकों के प्रथम श्रेष्ठ समीक्षक नंद दुलारे वाजपेयी की समन्वयशीलता, स्वच्छंदतावादी एवं सौष्ठववादी आलोचक इन्हें माना जाता है। इन्होंने सर्वप्रथम छायावाद को मानवीय और सांस्कृतिक प्रेरणा के रूप में व्याख्यायित किया। अगर क्वेश्चन यहां से कभी आपका आए कि छायावाद को मानवीय और सांस्कृतिक प्रेरणा के रूप में व्याख्यायित करने वाला जो आचार है, जो आलोचक है, वो कौन है, तो आपका उत्तर होगा नंद दुलारे वाजपेयी। ठीक है, Hindi sahitya 20वीं शताब्दी, इनकी रचना आलोचनात्मक कृति, ये भी आपको पता होनी चाहिए। जयशंकर प्रसाद, प्रेमचंद, आधुनिक साहित्य महाकवि सूरदास भी इनकी एक आलोचनात्मक कृति है, महाकवि निराला भी इनकी आलोचनात्मक कृति है, नई कविता कवि सुमित्रा नंदन पंत भी इनकी आलोचनात्मक कृति है। इन आलोचनात्मक कृतियों को भी याद रखना है। ये आलोचनात्मक कृति मानी जाती है किसकी? नंद दुलारे वाजपेयी, जिन्हें कि सौष्ठववादी स्वच्छंदतावादी आलोचक के रूप में जाना जाता है। अगला क्वेश्चन एक सौ उन्यासी में, अपने कुकर्मों का फल चखने में कड़ुआ परंतु परिणाम में मधुर होता है, ये कथन किसका है? बहुत बढ़िया प्रश्न है दोस्तों। अपने कुकर्मों का फल चखने में कड़ुआ परंतु परिणाम में मधुर होता है, ये कथन किसका है? बताइए। एक बार सभी लोग लाइक जरूर कर देना। एक क्लास अपनी रोज 9 बजे रात्रि में होती है, यहां पर अध्ययन करते हैं दोस्तों, है ना। और अपने कुकर्मों का फल चखने में कड़ुआ परंतु परिणाम में मधुर होता है, ये कथन किसका है? भट्टारक का।
किसका है? भट्टारक का एक कथन है, यानी कि आपका उत्तर डी की तरफ चला जाता है। डी नंबर आपका बिल्कुल सही आंसर होता है। यहां पर आते हैं, अपने कुकर्मों का फल चखने में कड़ुआ परंतु दोस्तों परिणाम में मधुर है, ये कथन स्कंदगुप्त नाटक के पात्र भट्टारक का है। भट्टारक है ना, ये स्कंदगुप्त नाटक का पात्र है भट्टारक, और स्कंदगुप्त नाटक के रचयिता कौन है? तो जयशंकर प्रसाद। ठीक है, इनको याद रखेंगे। मेरी समझ से तो मेरे शरीर की धातु धातु मिट्टी है, है ना, मेरी समझ से तो मेरी शरीर की धातु मिट्टी है, जो किसी के लोभ की सामग्री नहीं, और वास्तव में उसी के लिए सब धातु अस्त्र बनकर चलते हैं, लड़ते हैं, टूटते हैं, फिर मिट्टी होते हैं। यह हिंदी के किस नाटक में आया हुआ संवाद है? ये संवाद आपको बताना है, ये संवाद किस नाटक से संबंधित है। अगर दोस्तों आपने ये नाटक पढ़ा है तो इस नाटक के बारे में आप उत्तर बता सकते हो चार विकल्प में से। ये बढ़िया प्रश्न है, ये संवाद के रूप में आपको बताया गया है। मेरी समझ में, मेरी समझ से तो मेरे शरीर की धातु मिट्टी है, जो किसी के लोभ की सामग्री नहीं है, और वास्तव में उसी के लिए सब धातु अस्त्र बनकर चलते हैं। ये जो दोस्तों 180 का प्रश्न है, ये स्कंदगुप्त, स्कंदगुप्त जो नाटक है, स्कंदगुप्त नाटक ये किसका है? ये जयशंकर प्रसाद का नाटक है। ठीक है, इस नाटक का संवाद माना जाता है दोस्तों, मेरी समझ में तो मेरे शरीर की धातु मिट्टी है, जो किसी के लोभ की सामग्री नहीं, और वास्तव में उसी के लिए बस धातु अस्त्र बनकर चलते हैं। स्कंदगुप्त नाटक के रचनाकार जयशंकर प्रसाद हैं और ये संवाद स्कंदगुप्त नाटक से माना जाता है। अगला क्वेश्चन आपको चयन करना है, यहां पर दोस्तों आपको बताना है। ये रहे आपका प्रश्न, भारत, भारत दुर्दशा नाटक की रचना करने के पीछे भारतेंदु जी का क्या उद्देश्य था? भारत दुर्दशा नाटक की रचना करने के पीछे भारतेंदु जी का क्या उद्देश्य था? इन कथनों को आपको पढ़ना है और उत्तर बताना है। क्या उद्देश्य था बताइए। चार विकल्पों का चयन करना है लवली ठाकुर जी, है ना, और अनामिका जी, खुशी जी, बताइए क्या उत्तर सही हो जाएगा। भारत दुर्दशा नाटक की रचना करने के पीछे भारतेंदु जी का क्या उद्देश्य था? और आपने बढ़िया तरीके से चयन किया है और बहुत ही अच्छा ये दोस्तों भारत दुर्दशा, ये चीज तो भी आपको पता होनी चाहिए। बोले सर भारत दुर्दशा जो नाटक है ये नाटक भारतेंदु जी का माना जाता है और इसकी रचना करने के पीछे जो दोस्तों क्या भारतीय नागरिक को, नागरिकों को अन्याय के विरुद्ध खड़े होने के लिए प्रोत्साहित करना, ये उद्देश्य था भारतेंदु जी का। भारतेंदु जी का उद्देश्य क्या था कि भारतीय नागरिकों को अन्याय के विरुद्ध खड़े होने के लिए प्रोत्साहित करना, यानी कि सी नंबर जिन्होंने बताया है उनका आंसर बिल्कुल सही है। ठीक है, भारत दुर्दशा नाटक की रचना दोस्तों करने के पीछे भारतेंदु जी का उद्देश्य भारतीय नागरिकों को अन्याय के विरुद्ध खड़े करने के लिए प्रोत्साहित करना, है ना। और दोस्तों भारत दुर्दशा ये क्या है? हास्य रूपक है, हास्य रूपक है। और भारतवर्ष के तत्कालीन परिस्थिति का चित्रण, अंग्रेजी राज की दोस्तों अप्रत्यक्ष निंदा इन्होंने की है, है ना। हिंदी अन्य हिंदी नाटककारों की अपेक्षा भारतेंदु हरिश्चंद्र जी की विशिष्टता थी। क्या विशेषता थी? अन्य की अपेक्षा भारतेंदु जी की क्या विशेषता थी? इसका उत्तर आपको चयन करना है। चयन करिए। ठेठ बनारसी बोली का उन्मुक्त प्रयोग करते थे, रचना, मंचन, निर्देशन, अभिनय, विज्ञापन और मूल्यांकन से जुड़ा होना, या फिर नाटकों की रचना समान मात्रा में गद्य पद्य में करना, या ना, हिंदी नाटकों को पारसिक मंच पर खेले जाने में सहयोग देना। तो आपको भारतेंदु हरिश्चंद्र जी की जो विशिष्टता है, जो विशेषता है, है ना, वो आपको बताना है। बताइए हरिश्चंद्र जी की क्या विशेषता थी? तो यहां पर हरिश्चंद्र जी की अगर बात आई है तो दोस्तों रचना, मंचन, निर्देशन, अभिनय, विज्ञापन और मूल्यांकन से जुड़ा होना, ये दोस्तों ये इनकी विशेषता थी। किसकी? भारतेंदु जी की। यानी कि उत्तर चला जाता विकल्प नंबर बी की तरफ। बी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाता, ठीक है। अन्य हिंदी नाटककारों की अपेक्षा भारतेंदु जी की विशेषता थी मंचन, निर्देशन, अभिनय, विज्ञापन और मूल्यांकन से जुड़ा होना, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। 83 का आंसर आपको बताना है कि एक जमाने में नाटकों के असंभव समझे जाने वाले दृश्यों को भी आज की वैज्ञानिक तकनीक से मंचों पर प्रस्तुत करना सुगम हो चुका है। फिर भी प्रसाद के नाटकों, विशेषता उनके स्कंदगुप्त नाटक को, है ना, मंचाभिनय अभी भी लोकप्रिय नहीं हो पाया है। क्योंकि क्यों नहीं हो पाया है बताइए। यहां पर दोस्तों आपको एक कथन याद आ रहा होगा कि जयशंकर प्रसाद ने कहा है कि नाटकों के लिए रंगमंच होना चाहिए, ना कि रंगमंच के लिए नाटक। ये कथन कहा था किसने? प्रसाद ने। तो प्रसाद का दोस्तों जो स्कंदगुप्त नाटक है, इसके लिए अभी मंचाभिनय अभी तक लोकप्रिय नहीं हो पाया। इसका कारण क्या है, क्यों नहीं हो पाया बताइए। तो दृश्य बहुत जल्दी जल्दी बदलने पड़ते, पात्रों की आम अचानक ही बढ़ जा गई होती है। अभिनेता और अभिनेत्रियों की पोशाक इतने पुराने जमाने की है कि उनके अनुरूप आज पोशाक जुटा पाना संभव नहीं होता। तो यहां पर दोस्तों ये सही है सी नंबर, नाटक देखने वाली जनता प्रसाद के नाटकीय संवादों की भाषा के स्तर तक नहीं पहुंच पाई है, यानी कि सी आपका बिल्कुल सही है। सी नंबर एक, जमाने में नाटकों के असंभव समझे जाने वाले दृश्यों को भी आज वैज्ञानिक तकनीक से मंचों पर प्रस्तुत करना सुगम हो चुका है। फिर भी प्रसाद के नाटकों, विशेषतः उनके स्कंदगुप्त नाटक को मंचाभिनय अभी भी लोकप्रिय नहीं हो पाया, क्योंकि नाटक देखने वाली जनता प्रसाद के नाटकीय संवादों की भाषा के स्तर तक नहीं पहुंच पाई है, है ना। अगला क्वेश्चन है, कौन सी, कौन सा नाटक अनुदित रचना है? भारतेंदु हरिश्चंद्र कृत कौन सा नाटक अनुदित रचना है? अनुदित रचना कौन सी है बताइए। वैद्य की हिंसा, हिंसा ना भवती, चंद्रावली, विद्या सुंदर या फिर अंधेर नगरी।
भारतेंदु हरिश्चंद्र कृत कौन सा नाटक अनुदित रचना है? अनुदित रचना आपको बताना है और अनुदित रचना जो है वो अनुदित रचना बताना। एक कई बार पूछा गया भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का, इनका जो अनुदित, इनकी जो अनुदित नाटक है दोस्तों वो कौन सा है? विद्या सुंदर, है ना, विद्या सुंदर यानी कि सी नंबर, सी नंबर आपका विद्या। बोले विद्या तो दोस्तों बोले सर अनुदित तो होती रहती है, हस्तांतरित होती रहती है इस प्रकार से, तो ये आपका सी नंबर बिल्कुल सही होगा। भारतेंदु हरिश्चंद्र कृत विद्या सुंदर नाटक अनुदित रचना है। इनके अन्य अनुदित नाटक देखो, रत्नावली, पाखंड विडंबन, धनंजय विजय, मुद्रा राक्षस, दुर्लभ बंधु, कपूर मंजरी, सत्य हरिश्चंद्र, भारत जननी, ये सभी माने जाते हैं, ठीक है। प्रसाद ने अपने किस नाटक में मुख्यतः नारी मुक्ति की समस्या को उठाया है? नारी मुक्ति की समस्या को किस नाटक में उठाया? 185 का उत्तर आपको बताना है। चंद्रगुप्त में, राजश्री में, स्कंदगुप्त में या फिर ध्रुव स्वामिनी में? बिल्कुल। प्रसाद ने अपने किस नाटक में मुख्यतः नारी मुक्ति की समस्या को उठाया है? नारी मुक्ति की समस्या को, ये बढ़िया प्रश्न है। प्रसाद की अंतिम नाट्यकृति कौन सी है? ध्रुव स्वामिनी, है ना। ध्रुव स्वामिनी दोस्तों आपको पता है 1933 का ये नाटक है और ये जो है ना प्रसाद की अंतिम नाट्यकृति मानी जाती है। और दोस्तों नारी मुक्ति की समस्या को उठाया गया है तो वो उठाया गया ध्रुव स्वामिनी में, यानी कि उत्तर चला जाता है डी की तरफ, है ना। प्रसाद ने ध्रुव स्वामिनी नाटक में मुख्यतः नारी समस्या को उठाया, है ना। और इस नाटक में प्रसाद ने तलाक, विवाह मुक्ति, है ना, एवं पुनर्विवाह का अधिकार हिंदू, हिंदी, हिंदू स्त्री को है या नहीं, इस समस्या को बड़े कौशल से प्रस्तुत किया। प्रसाद द्वारा रचित अन्य नाटक दोस्तों विशाख, अजातशत्रु, कामना, जन्मेजय का नागयज्ञ, स्कंदगुप्त एक घूंट और चंद्रगुप्त आदि इनके दोस्तों नाटक माने जाते हैं। चंद्रगुप्त नाटक का कौन सा नारी पात्र, चंद्रगुप्त नाटक का कौन सा नारी पात्र चंद्रगुप्त के साथ प्रेम भाव नहीं रखता? ये क्वेश्चन भी कई बार आया। कौन सा नारी पात्र है जो चंद्रगुप्त से प्रेम भाव नहीं रखता? कौन सा नारी पात्र है बताइए। 186। और बोले सर चंद्रगुप्त से प्रेम भाव नहीं रखता वो नारी पात्र है इनका सुभाषिनी। कौन सा नारी पात्र है? सुभाषिनी, यानी कि आपका जो ए नंबर है सुभाषिनी वो बिल्कुल सही है। नारी पात्र चंद्रगुप्त के साथ प्रेम भाव नहीं रखती तो वो सुभाषिनी है, यानी कि उत्तर आपका एक नंबर बिल्कुल सही है, है ना, एक नंबर, बहुत बढ़िया, एक नंबर सुभाषिनी आपका राइट आंसर। फिर अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे दोस्तों। यहाँ पर सिंघानिया नामक पुरुष पात्र का संबंध किस नाटक से है, है ना। थोड़ा सा आपको दिख नहीं रहा होगा, ब्लर हुआ है, सिंघानिया बताना है।
है ना, सिंघानिया नामक पुरुष पात्र का संबंध किस नाटक से है? सिंघानिया नामक और सिंघानिया नामक पुरुष पात्र का जो संबंध है वो किस नाटक से है? आधे अधूरे से। किससे है? आधे अधूरे से, यानी कि उत्तर विकल्प नंबर बी, आधे अधूरे से माना जाता है। सिंघानिया नामक पुरुष पात्र का संबंध किस नाटक से है? तो वो नाटक है आधे अधूरे। सिंघानिया नामक पुरुष पात्र मोहन राकेश के नाटक आधे अधूरे में है। आधे अधूरे नाटक के अन्य प्रमुख पात्रों की बात करें तो महेंद्र नाथ, जगमोहन, अशोक, जुनेजा, सावित्री, बिन्नी, किन्नी, है ना, ये आधे अधूरे नाटकों को समकालीन जिंदगी का पहला सार्थक हिंदी नाटक माना जाता है, समकालीन जिंदगी का। और नाटक दोस्तों ये मील का पत्थर भी इसे कहा जाता है, किसे? आधे अधूरे को। एकांकी में संकलन त्रय का आशय क्या है? एकांकी में संकलन त्रय का आशय क्या है? आपने दोस्तों एक घूंट एकांकी पढ़ी होगी जयशंकर प्रसाद की, पढ़ी है कि नहीं पढ़ी? एकांकी में संकलन त्रय का आपको चयन करना है, बताइए। तब अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा यहां पर? एकांकी में संकलन त्रय का आशय क्या है? और इसी प्रकार से दोस्तों अपनी ये कक्षा रोज नौ बजे चलती है, है ना। जिन भी साथियों को एडमिशन लेना है Hindi sahitya के TGT PGT junior TET exam में, तो अभी भी मौका है, अभी भी आप दोस्तों एडमिशन ले सकते हैं, अपनी तैयारी को बढ़िया और बेहतर बना सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे कौन से साथी हैं जो दोस्तों इसमें तैयारी करना चाहते हैं, क्रमबद्ध पढ़ना चाहते हैं, वो नीचे नंबर चल रहा है, नंबर से संपर्क कर सकते हैं। एकांकी में संकलन त्रय का जो आशय है वो समय, स्थान, कार्य की एकता से, समय, स्थान, कार्य की एकता से दोस्तों ये संकलन त्रय, संकलन त्रय का आशय माना जाता है, है ना। यानी कि आपका जो विकल्प नंबर डी है, डी नंबर, वो बिल्कुल सही है। एकांकी में संकलन त्रय से आशय समय, कार्य, है ना, अनविति से है। स्थान से तात्पर्य संपूर्ण घटना एक स्थान पर घटित हो या कम से कम स्थान परिवर्तित हो। समय से तात्पर्य एकांकी में उतने ही समय की घटना दिखाई जानी चाहिए जितने में वास्तविक जीवन में घटित हो सके, है ना। डॉक्टर रामकुमार वर्मा संकलन त्रय को एकांकी की आत्मा मानते हैं, इसको याद रख लेना। एकांकी की आत्मा संकलन त्रय को कौन मानते हैं, अगर ऐसा आपसे पूछा जाएगा तो आपका राइट आंसर होगा डॉक्टर रामकुमार वर्मा संकलन त्रय को एकांकी की आत्मा मानते हैं। भारतेंदु हरिश्चंद्र को भारतेंदु की उपाधि कब प्रदान की गई? भारतेंदु हरिश्चंद्र को भारतेंदु की उपाधि कब प्रदान की गई? 1878 में, ठीक है, 1880 में, अठारह में, अठारह में। भारतेंदु हरिश्चंद्र को भारतेंदु की उपाधि कब प्रदान की गई? बहुत ही बढ़िया प्रश्न है सर, है ना। शुभांगी जी संपर्क कर सकती हैं जिनको भी एडमिशन लेना है, जिन भी साथियों को, नीचे नंबर चल रहा है। भारतेंदु हरिश्चंद्र को भारतेंदु की उपाधि कब प्रदान की गई? तो आपका उत्तर हो जाएगा, सही हो जाना है आपका, है ना, उन्नीस अठारह सौ अस्सी, अठारह सौ अस्सी यानी कि बी नंबर। भारतेंदु हरिश्चंद्र को भारतेंदु की उपाधि 1880 ईस्वी में प्रदान की गई, है ना। 1843 ईस्वी से अठारह सौ सड़सठ ईस्वी तक कृतित्व भारतेंदु युग की पृष्ठभूमि के रूप में जाना जाता है। हिंदी में आधुनिकता और पुनर्जागरण का प्रवर्तक और पितामह है भारतेंदु हरिश्चंद्र को ही माना जाता है। इनका जन्म कब हुआ था? 1885 में। मृत्यु अठारह सौ सॉरी अठारह सौ पचास में इनका जन्म और 1885 में इनकी मृत्यु, है ना। अंधा योग, है ना, उद्धृत प्रस्तुत कथन किस पात्र का है? ये पात्र का कथन आपको बताना है कि मेरी ममता ही वहां नीति थी, मर्यादा थी। तो ये बताना किस पात्र का ये कथन है? गांधारी का, धृतराष्ट्र का, संजय या फिर अश्वत्थामा। अंधा योग उद्धृत प्रस्तुत कथन किस पात्र का है? मेरी ममता ही वहां नीति थी, मर्यादा थी। तो ये बताना है ये किसका कथन है, ये सभी को बताना है, है ना। डेमो वीडियो ऐप पर ऐप डाउनलोड कर लें, सेल्फ study क्लासेस, वहां पर डेमो वीडियो आपको देखने को मिल जाएंगे, है ना। यहां पर धृतराष्ट्र यानी कि सी नंबर आपका अंधा योग, है ना। ये दोस्तों मेरी ममता ही वहां नीति थी, मर्यादा थी, ये धृतराष्ट्र का क्या हो जाएगा? कथन, कथन हो जाएगा। अब अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ेंगे। अगला प्रश्न आपको चयन करना, जानकी मंगल नाटक के लेखक कौन है? ये जानकी मंगल आपसे दोस्तों वो नहीं पूछा गया, ये जानकी मंगल आपसे नाटक पूछा गया। जानकी मंगल नाटक के लेखक कौन है बताइए। जानकी मंगल नाटक के लेखक कौन है? एक जानकी मंगल दोस्तों खंड काव्य है, और वो खंड काव्य किसका है? वो खंड काव्य है तुलसीदास जी का, है ना। जानकी मंगल और पार्वती मंगल ये खंड काव्य हैं दोस्तों किसके, किसके हैं? तुलसीदास के। लेकिन जानकी मंगल नाटक आपसे पूछा गया तो नाटक में आपने बिल्कुल सही आंसर बताया शीतला प्रसाद त्रिपाठी। जानकी मंगल नाटक किसका है? शीतला प्रसाद त्रिपाठी का। और विकल्प नंबर एक की तरफ आपका बिल्कुल सीता, जानकी को, है ना, सीता जी का दूसरा नाम क्या था? जानकी। अब यहां जानकी मंगल दिया और यहां पर शीतला प्रसाद, तो सीता, सीता से शीतला प्रसाद, इस प्रकार से याद करोगे, है ना। जानकी मंगल नाटक के लेखक शीतला प्रसाद त्रिपाठी हैं। और दोस्तों इसकी एक खास बात है कि आधुनिक हिंदी का पहला अभिनीत नाटक है, और इस अभिनीत नाटक में आपको पता होगा कि इसमें भारतेंदु जी ने दोस्तों लक्ष्मण का, लक्ष्मण का अभिनय किया था। किसमें किया था?
जानकी मंगल में, जिसके रचनाकार शीतला प्रसाद है। भारतेंदु ने जी ने स्वयं इसमें अभिनय किया था, है ना। तो भुवनेश्वर निम्नलिखित में से किसके लिए प्रसिद्ध है? भुवनेश्वर एक सौ बानवे का उत्तर, भुवनेश्वर किसके लिए प्रसिद्ध है? ऐतिहासिक नाटकों के लिए, समस्या नाटकों के लिए, सामाजिक नाटकों के लिए या फिर असंगत नाटकों के लिए। ममता जी, फीस है अभी 1200 है, ठीक है, फीस अभी 1200 है। जिन भी साथियों को लेना है वो दोस्तों संपर्क कर सकते हैं, कोर्स में एडमिशन लें और बढ़िया तरीके से एक साल तक ये कोर्स आपका वैलिड रहेगा, एक साल तक भी आप निरंतर पढ़ पाओगे। ट्रिकी प्लस विस्तृत अध्ययन, है ना। तो भुवनेश्वर निम्नलिखित में से किसके लिए प्रसिद्ध है? ये असंगत नाटक के लिए प्रसिद्ध हैं। असंगत नाटक के लिए, यानी कि आपका डी नंबर असंगत नाटक ये बिल्कुल सही हो जाएगा। भुवनेश्वर असंगत नाटक के लिए प्रसिद्ध हैं। हिंदी में असंगत नाटकों की शुरुआत भुवनेश्वर के लघु नाटक ऊसर, ऊसर है ना, 1938 से माना जाता है। तो आपको याद रख लेना कि जो भुवनेश्वर हैं ये असंगत नाटककार हैं, ठीक है, ये असंगत नाटक के लिए प्रसिद्ध हैं और इनका दोस्तों लघु नाटक ऊसर से हिंदी में असंगत नाटकों की शुरुआत मानी जाती है। ये आपको याद रख लेना है, ठीक है असरफी जी। अगला क्वेश्चन आपको बताना है यहां पर निम्न में से पारसी, ठीक है, भुवनेश्वर निम्न में से पारसी नाटककार नहीं है, तो पारसी नाटककार बताना है कौन से नहीं है पारसी नाटककार, है ना। फीस रखी है अभी दोस्तों Hindi sahitya संपूर्ण कोर्स बारह सौ रुपए, है ना, बारह सौ रुपए में है, जिसमें आपको ट्रिकी वीडियो, जिसमें आपको विस्तृत अध्ययन, टॉपिक वाइज टेस्ट भी रहेंगे, लाइव क्लास भी रहेगी, रिकॉर्डेड कोर्स भी रहेगा, है ना। तो कौन पारसी नाटककार नहीं है ये आपको चयन करना है, बिल्कुल। कौन पारसी नाटककार नहीं है बताइए। एक सौ तिरानवे का आंसर, और पारसी नाटककार कौन नहीं है ये आपसे पूछा गया, उत्तर चला जाता है विपिन कुमार। विपिन कुमार ये पारसी नाटककार नहीं है, जबकि आगा हसू कश्मीरी, राधे श्याम कथावाचक, नारायण प्रसाद बेताब ये सभी पारसी नाटककार हैं। विपिन कुमार अग्रवाल ये नहीं माने जाते, यानी कि उत्तर आपका सी नंबर, सी आपका बिल्कुल सही है। यहां पर देख लो थोड़ा थोड़ा सा, है ना, पारसी रंगमंच होता है दोस्तों, है ना। आग हसू कश्मीरी, राधे श्याम कथावाचक, नारायण प्रसाद बेताब में सभी पारसी नाटककार हैं, जबकि विपिन कुमार अग्रवाल पारसी नाटककार नहीं है। पारसी रंगमंच के दोस्तों अनुसार जो नाटककार होते हैं, नाटक की जो रचना करते हैं रंग, है ना। और औरंगजेब की आखिरी रात के रचनाकार कौन है? रामकुमार वर्मा, लक्ष्मी नारायण लाल, लक्ष्मी नारायण मिश्र या फिर दोस्तों शंकर शेष।
बताइए, औरंगजेब की आखिरी रात ये किसकी रचना है? बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एक सौ चौरानवे में उत्तर बताना है। ये क्लास अपनी रोज रात्रि नौ बजे चलती है दोस्तों, और पेड मेंबर वालों की लाइव क्लास चलती है रोज शाम को पांच बजे, है ना, और रोज शाम को साढ़े छह बजे, यानी कि ये दो क्लास लाइव पेड मेंबर वालों की चलती है जिन्होंने एडमिशन लिया है, दो लाइव क्लास ये चलती है इनकी। बाकी रिकॉर्डेड कोर्स उनके लिए पूरा उपलब्ध रहता है। रिकॉर्डेड से आप दिन भर कभी भी पढ़ सकते हो, जब भी आपको टाइम मिले। लाइव क्लास अटेंड करना तो लाइव क्लास भी आप अटेंड कर सकते हो, यानी कि दोनों ऑप्शन आपके पास हैं। औरंगजेब की आखिरी रात के रचनाकार कौन है? तो वो है राम कुमार वर्मा, यानी कि ए नंबर। औरंगजेब की आखिरी रात के रचनाकार राम कुमार वर्मा है दोस्तों, है ना। वर्मा जी द्वारा रचित अन्य नाटक हैं कौमुदी महोत्सव, है ना, विजय पर्व, ये किसके नाटक हैं? ये हैं दोस्तों रामकुमार वर्मा के। इंद्र सभा के लेखक कौन है? इंद्र सभा के लेखक बताना है, आगा हसू कश्मीरी, अमानत, प्रताप नारायण मिश्र या फिर भारतेंदु हरिश्चंद्र। इंद्र सभा ये किसका नाटक है? इंद्र सभा के नाटककार कौन है? ये आपको चयन करना है। और उत्तर चला जाता है कि इंद्र सभा के जो लेखक हैं वो लेखक हैं अमानत। इंद्र सभा बोले इंद्र सभा मेरी अमानत है, इंद्र सभा मेरी अमानत है, यानी कि आपका जो बी नंबर है इंद्र सभा के जो लेखक हैं वो लेखक कौन है? अमानत यह गीति रूपक नाटक है। इंद्र सभा वास्तव में रंगमंचीय कृति है, इसको अपन को याद रख लेना। हिंदी नाटक उद्भव और विकास के लेखक कौन है? बहुत बढ़िया प्रश्न है दोस्तों। हिंदी नाटक उद्भव और विकास, इसके लेखक कौन माने जाते हैं? डॉक्टर दशरथ ओझा, आचार्य राम हजारी प्रसाद द्विवेदी, राम राजेंद्र अवस्थी या इनमें से कोई नहीं। हिंदी नाटक उद्भव और विकास के लेखक कौन माने जाते हैं? उद्भव और विकास एक सौ छियानवे हिंदी नाटक उद्भव और विकास के लेखक आपको बताना है। और लेखक की बात हुई है हिंदी नाटक उद्भव और विकास के लेखक डॉक्टर दशरथ ओझा, डॉक्टर दशरथ ओझा, यानी कि आपका उत्तर है ए नंबर, है ना। हिंदी नाटक उद्भव और विकास के लेखक हैं डॉक्टर दशरथ ओझा, ए नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, राइट हो जाएगा ए, ठीक है। जिन्होंने भी बताया उनका आंसर बिल्कुल सही। हिंदी नाटक उद्भव और विकास डॉक्टर दशरथ ओझा, दशरथ ओझा का ये नाटक है। सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक जरूर कर देंगे दोस्तों, है ना। और यहां पर हम देखते हैं अगला क्वेश्चन है, भिखारी ठाकुर विदेशिया है, है ना, विदेशिया है, ये क्या है? लोकगीतकार हैं, लोक कथा है या फिर लोक कथा या फिर लोक नाटक।
तो भिखारी ठाकुर का विदेशिया, भिखारी ठाकुर का विदेशिया, ये आपको बताना है कि विदेशिया क्या है। लोकगीत है विदेशिया, लोक कथा है विदेशिया, है ना, या फिर लोक गाथा है, या फिर लोक नाटक है। क्या है विदेशिया? भिखारी ठाकुर का विदेशिया। और विदेशिया की बात हुई है तो विदेशिया क्या है? लोक नाटक। ये लोक नाटक है इनका, विदेशिया इनका लोक नाटक है। भिखारी ठाकुर का विदेशिया लोक नाटक है। इनके द्वारा रचित अन्य लोक नाटक जैसे भाई विरोध, कलयुग प्रेम, है ना, गबर घिचोर और ननद भौजाई, ये इनके दोस्तों लोक नाटक माने जाते हैं, ननद भौजाई, है ना। साहित्य की किस विधा में रंग निर्देश होता है? साहित्य की किस विधा में रंग निर्देश होता है? कविता में, कहानी, उपन्यास या फिर नाटक में। साहित्य की किस विधा में रंग निर्देश होता है ये आपको बताना है, ये उत्तर आपको चयन करना है। यानी कि एक सौ अंठानवे का उत्तर आप बताओगे कि साहित्य की किस विधा में रंग निर्देश होता है, और उत्तर आपका चला जाता है दोस्तों रंग निर्देश। रंग निर्देश जो होता है वो होता है नाटक में। नाटक में यानी कि सी नंबर। साहित्य की किस विधा में रंग निर्देश होता है वो होता है नाटक में, और सी आपका बिल्कुल सही है, सी नंबर। ठीक है, साहित्य के नाटक विधा में रंग निर्देश होता है और नाटक अभिनय कृति है जो संवाद रूप में क्या होती है, लिपिबद्ध होती है। किस अंक वाले नाटक को एकांकी कहते हैं? बताइए, किस अंक वाले नाटक को एकांकी कहते हैं? एक अंक वाले को, दो अंक वाले को, तीन अंक या फिर चार अंक। यानी कि एकांकी में कितने अंक होते हैं, ये सीधा सीधा क्वेश्चन आपसे। एकांकी में कितने अंक होते हैं? एक, दो। वैसे भी दोस्तों नाम से ही आपको पता चल जाता है, बोले जिसमें एक अंक होता है उसे सर एकांकी कहते हैं, है ना। एक अंकी जिसमें एक अंक हो, है ना। तो यहां पर एक यानी कि ए नंबर, एक अंकी ए नंबर आपका बिल्कुल सही होगा। एक अंक वाले नाटक को एकांकी कहते हैं। बीसवीं शताब्दी के चौथे दशक में इसकी शुरुआत मानी जाती है। जयशंकर प्रसाद कृत एक घूंट उन्नीस सौ उनतीस को Hindi sahitya की प्रथम एकांकी स्वीकार किया जाता है। ठीक है, अतिरंजना किस नाटक परंपरा की प्रमुख प्रवृत्ति रही है? अतिरंजना किस नाटक परंपरा की प्रमुख प्रवृत्ति रही है? ऐतिहासिक नाटक परंपरा की, सामाजिक नाटक परंपरा की, समस्या नाटक या फिर पारसी नाटक, पारसी नाटक परंपरा की। तो ये आपका उत्तर बताना है। क्या अतिरंजना किस नाट्य परंपरा की प्रमुख प्रवृत्ति रही है?
और दोस्तों यहाँ पर आपका उत्तर हो जाएगा अतिरंजना। अतिरंजना दोस्तों ये पारसी, पारसी नाटक की परंपरा रही अतिरंजना। अतिरंजना पारसी नाटक परंपरा की प्रमुख प्रवृत्ति रही। और नारायण प्रसाद बेताब, है ना, आगा हस्र कश्मीरी, राधे श्याम कथावाचक, तुलसीदास सेंधा प्रमुख पारसी नाटककार माने जाते हैं। भुवनेश्वर कृत एकांकी कौन सी है? भुवनेश्वर कृत एकांकी आपको चयन करना, जोंक, स्ट्राइक के लिए भवन की स्ट्राइक, अशोक वन या अंडे के छिलके। तो भुवनेश्वर की आपको बताना है कौन सी एकांकी भुवनेश्वर की है। चार विकल्प हैं और एकांकी के बारे में बताना है। एकांकी में एक अंक होता है, अपन ने पढ़ा था एक अंक वाले नाटक को क्या कहते हैं अपन? एकांकी कहते हैं, एकांकी, ठीक है। अब अभिनय रचना को, एक अंक वाली अभिनय रचना को एकांकी कहा जाता है, है ना। और भुवनेश्वर कृत जो एकांकी है, एकांकी किसकी? स्ट्राइक, है ना, भुवनेश्वर की एकांकी स्ट्राइक है, ठीक है। भुवनेश्वर कृत एकांकी है स्ट्राइक। इनके अन्य नाटक एवं एकांकी इस प्रकार हैं: तांबे के कीड़े, भुवनेश्वर, एक साम्यहीन साम्यवादी एकांकी के भाव, पतित प्रतिभा का विवाह, श्यामा एक वैवाहिक विडंबना, कारवां, ऊसर के नामहीन चरित्र आदि, है ना। जोंक उपेंद्रनाथ अश्क द्वारा उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में लिखित एकांकी है अश्क का जोंक। इसी तरह अशोक वन 1950 में लक्ष्मी नारायण, लक्ष्मी नारायण द्वारा लिखित और अंडे के छिलके मोहन राकेश लिखित एकांकी माने जाते हैं। वत्सराज किस विधा की रचना है? वत्सराज किस विधा की रचना है बताइए, कहानी, निबंध, उपन्यास या फिर नाटक। वत्सराज किस विधा की रचना है? 202 का उत्तर आपको चयन करना है। वत्सराज किस विधा की रचना है और उत्तर आपका चला जाता है वत्सराज आपसे पूछा गया तो राइट आंसर है वत्सराज किस विधा की रचना है, तो वो है नाटक विधा की, है ना। नाटक विधा यानी कि सी नंबर आपका नाटक विधा बिल्कुल सही हो जाएगा। वत्सराज नाटक विधा की रचना है और सी आपका बिल्कुल सही, ठीक है। सी नंबर वत्सराज लक्ष्मी नारायण मिश्र द्वारा लिखित नाटक है और वत्सराज नाटक का प्रकाशन 1950 ईस्वी में हुआ। यह मिश्र जी का प्रसिद्ध ऐतिहासिक नाटक है। उदयन की जीवन घटनाओं से संबंध इनके अन्य प्रसिद्ध नाटक हैं राक्षस का मंदिर, सिंदूर की होली, अशोक, मुक्ति का रहस्य, चक्रव्यूह, संन्यासी, आधी रात, राजयोग, अपराजित। ये सभी लक्ष्मी नारायण मिश्र के नाटक माने जाते हैं दोस्तों, इनको अपन को याद करना है, ठीक है। सभी लोग लाइक जरूर कर दें वीडियो को और जिन भी साथियों को एडमिशन लेना है वो देर ना करें, अभी भी आपके पास टाइम है। जूनियर टेट वालों के लिए अच्छा टाइम मिला है, है ना, और दोस्तों टीजीटी पीजीटी वालों के लिए अच्छा टाइम मिला है और अपने panjabmastercadre वालों के लिए भी टाइम है अभी, है ना। तो अभी से एडमिशन आप ले सकते हैं और अपनी तैयारी को स्टार्ट कर सकते हैं।
दोस्तों आपको एडमिशन वाले जो कोर्स है उसमें क्या क्या मिलेगा वो मैं आपको बता देता हूं। इसमें आपको पूरा रिकॉर्डेड कोर्स भी मिलता है ऐप पर, है ना। तो जब आप चाहो जब इसको पढ़ सकते हो, प्लस लाइव क्लासें इसमें मिलती हैं, प्लस टॉपिक वाइज टेस्ट भी आपको इसमें रहते हैं, ठीक है, हिंदी व्याकरण। और दोस्तों यहाँ पर आप ग्रुप में डिस्कशन भी करते हैं, किसी भी प्रकार का आपका डाउट्स होता है तो ग्रुप में डिस्कशन का भी सिस्टम रहता है, ग्रुप में डिस्कशन करिए, है ना। और सभी स्टूडेंट दोस्तों मिलकर के टेलीग्राम में टॉपिक वाइज क्विज भी होते हैं, तो क्विज क्विज में भी आप जुड़ सकते हो दिन भर, ठीक है। तो विभिन्न प्रकार की दोस्तों अपनी परंपरा यहाँ पर चलती है पढ़ाई की, उस पढ़ाई के दौरान आप भी जुड़ सकते हो, अपनी तैयारी कर सकते हो। आशु जी, ज्ञानेश, मोहित, रीता कांत जी, ठीक है, आशु गोंडवाल, सभी लोगों को धन्यवाद। किरण जी, कविता जी, सोनू जी, पार्वती, है ना, केसा जी, सरोज बित, सिबी जी, सभी को धन्यवाद। और पढ़ते रहें, निरंतर अध्ययन करते रहें। वीडियो को लाइक और अपने मित्रों तक शेयर जरूर करें, ठीक है। बिल्कुल रेखा जी, पूनम जी, उदय जी, खुशी तिवारी, राजकुमार जी, माही चौहान जी, आज़ाद सिंह जी, ठीक है, बिल्कुल श्याम पंडित, पार्वती, मायाराम, आस्था सिंह जी, रश्मि सिंह जी, उदय यादव जी, अर्शदीप जी, मंजू जी, नीतू। दस वाली क्लास अभी लाइव क्लास दस वाली नहीं चल रही है। लालदास, विमलेश जी, मास्टर अधिगम, कार्तिक जी, धर्मेंद्र जी, सभी को धन्यवाद। रीना यादव जी, रीता जी, लालदास, पार्वती जी, केसा, ठीक है, मुकनत जी, खुशी तिवारी, शांति जी, मनीषा जी, गिल, गीतिका जी, प्रमिला सिंह जी, रोशनी, सभी को धन्यवाद। जुड़े रहें, अध्ययन करते रहें, मित्रों तक जरूर शेयर करें। अपने जिन भी मित्रों को दोस्तों पढ़ना है, क्रमबद्ध पढ़ना है, उन मित्रों को भी जरूर बताएं कि क्रमबद्ध जिनको भी पढ़ना है वो कोर्स में एडमिशन ले सकते हैं, है ना, अपने जितने भी मित्र हों दोस्तों, ठीक है। और सरिता जी, खुशी, मुसरत निशा जी, मनीषा, मंजू जी, सभी को धन्यवाद दोस्तों। अनिल मरावी और राम मूरत जी, ठीक है, सोनू जी, पूजा वर्मा, ममता जी, चंद्रेश, शैलेश कुमार जी, सभी को धन्यवाद। वीडियो को लाइक शेयर करें, जिनको भी एडमिशन लेना है एडमिशन लें और अपनी तैयारी क्रमबद्ध पढ़ें। अजित जी, पूनम जी, ठीक है, अनिरुद्ध।